नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. तो दोस्तों आज TGT Arts Commission 2018 का क्वेश्चन पेपर लेके आ गए हैं। दोस्तों ये 27 मई 2018 को हुआ था। अब हम देखते हैं कि इसमें कैसे कैसे पेपर हुआ था ये। दोस्तों इसमें 170 क्वेश्चन होंगे और सारे क्वेश्चन जो थे वो अनिवार्य थे, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं थी। प्रत्येक जो प्रश्न था उसका हाफ मार्क्स था और दोस्तों 85 नंबर का ये पेपर था, दो घंटे का इसमें टाइम दिया गया था। दोस्तों जो 2020 का पेपर होगा वो सेम इसी पैटर्न के अकॉर्डिंग होगा, सिलेबस चेंज हो चुका है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन, महाभारत के अनुसार किसने 1400 बीसी के दौरान कटोच राजतंत्र की नींव रखी थी? तो उसका सही जवाब होगा सुशर्मा चंद्र ने। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान प्राचीन काल में जगतसु की राजधानी रहा है? तो इसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में कुलूटा। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ जो हाईलाइट मैंने किया हुआ है, जैसे आप लोग देख पा रहे हैं ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक बन सकते हैं, तो आप लोग इनको ध्यान से देख लीजिएगा। मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर थ्री, और दोस्तों हिमाचल प्रदेश जीके के ऊपर मैंने एक्सप्लेनेशन वीडियो डाले हुए हैं, अगर आपने वो नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाकर देख लें ताकि जो नेक्स्ट एग्जाम होगा इसके लिए आपको हेल्प मिल सकती है। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारे पास, हिमाचल प्रदेश किस वर्ष संघ शासित प्रदेश बना? तो उसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन पे 1956 में। क्वेश्चन नंबर फोर, हिमाचल प्रदेश का सर्वाधिक सूखा स्थान है? तो उसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन में स्पीति। क्वेश्चन नंबर फाइव, हिमाचल प्रदेश के पश्चिम में स्थित राज्य है? तो सी ऑप्शन में है पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास, हिमाचल प्रदेश में मानव निर्मित सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो उसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन में गोविंद सागर। क्वेश्चन नंबर सेवन, वैदिक काल में चिनाब नदी को जाना जाता था? तो उसका सही जवाब होगा डी ऑप्शंस में, इसमें से कोई नहीं। दोस्तों जो मैंने एक्सप्लेनेशंस वाली वीडियो डाली हुई है उसमें सब कुछ बताया गया है, जैसे यहाँ पे ऑप्शन में दे दिया कि इसमें से कोई नहीं, लेकिन वहां पे आपको प्रॉपर वे में बताया हुआ है कि वैदिक काल में चिनाब नदी का क्या नाम था, फिर उसके साथ जो सहायक नदियां थी, मतलब उनसे एक्सप्लेनेशन जो होगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो इन वीडियो को जरूर देख के जाइएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है वो आपके लिए। क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास यहाँ पे दिया गया है, चोलांग चोटी अवस्थित है? तो उसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन में धौलाधार पर्वत श्रेणी में। दोस्तों English में भी लिखा हुआ है, जो आपको सूटेबल लगे आप उसी हिसाब से देख सकते हैं। हमारी मैक्सिमम ऑडियंस जो है वो हिंदी मीडियम में है, तो इसलिए मैं यहाँ पे हिंदी में बोलूंगा। आपके पास क्वेश्चन नंबर नाइन दिया गया है, पंजपुला पिकनिक रिजोर्ट कहां पर स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा बी ऑप्शन में डलहौजी के समीप। क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास, भारत मानक ब्यूरो का क्षेत्रीय केंद्र कहां पर स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन में परवाणु में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास इलेवन, चंबा में रंगमहल का शिलान्यास किसने रखा था? जो चंबा में रंग रंगमहल है उसका शिलान्यास किसने रखा था? तो इसका ए ऑप्शन में दिया गया है उमेद सिंह। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारे पास, भांगनी का युद्ध गुरु गोविंद सिंह और निम्न राजा के मध्य हुआ था? तो उसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में बिलासपुर के।
दोस्तों पूरा क्वेश्चन पेपर यहाँ पे एक्सप्लेन किया जाएगा आपको। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके पास, किस वर्ष में रामपुर बुशहर रियासत ब्रिटिश आधिपत्य के अधीन आई? तो उसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में 1815 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हमारे पास, 1921 में निम्न में से किसने शिमला प्रवास नहीं किया था? तो उसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में बाल गंगाधर तिलक। दोस्तों जैसे आपको यहाँ पे शिमला में जो प्रवास नहीं किया है, फिर यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं कि ब्रिटिश समय में से रिलेटिव प्रश्न पूछ रहे हैं, फिर युद्ध वगैरह जो हुए हैं उनके बारे में प्रश्न पूछ रहे हैं, तो आप लोग इन टॉपिक्स को ध्यान में रखते हुए तैयारी कर सकते हैं। आपके पास क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किस वर्ष में पीटरहॉफ एक विषम भीषण अग्निकांड में विनष्ट हुआ था? तो इसका सही जवाब होगा बी ऑप्शन में 1981 में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारे पास, 1947 में थियोग में गठित स्वतंत्र सरकार में कौन मुख्यमंत्री बना? तो डी ऑप्शन में आपके पास यहां पे दिया गया है सूरत प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आपके पास क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, गद्दी निम्न के वंशज माने गए हैं, तो इसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन में खत्रियों के। दोस्तों गद्दी जो वंशज है इनसे रिलेटेड प्रश्न हमेशा ही पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन हमारे पास, कुलीन दास मूलतः निम्न से संबंध रखने वाले लोग थे, तो उसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन में शिमला एवं सिरमौर की पहाड़ियां। अब आपके पास जो प्रश्न आ रहा है नाइनटीन नंबर पे, काफी इंपॉर्टेंट है, शोभा सिंह आर्ट गैलरी जो आपको कहाँ पे है? तो इसका सही जवाब होगा डी अंद्रेटा में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारे पास, हिमालय का राज्य संग्रहालय जिसे सुप्रसिद्ध भवन में है, तो उसका सही जवाब होगा डी ऑप्शंस में इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आप लोग इनके साथ जो टॉपिक बन रहे हैं, जो ऑप्शंस में आ रहे हैं, उनको भी तैयार कर लें। आपके पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, पश्चिम हिमालय में पहला हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कहां पर स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा जोगिंद्र नगर में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, हिमाचल प्रदेश का सर्वाधिक सेब उत्पादक जिला है, तो ऑप्शन सी आपके पास दिया गया है शिमला। दोस्तों सिलेबस से रिलेटिव नोटिफिकेशन और बुक से रिलेटिव और TGT Arts Commission से रिलेटिव बहुत सारी वीडियो डाल दी गई हैं और पॉलिटिकल साइंस एनसीईआरटी बहुत सारा मटेरियल है। आप लोग अगर इस चैनल पर नए आए हैं तो एक बार इस चैनल को देख लें, वहाँ पे जाके प्लेलिस्ट देख लें कि क्या क्या इसमें डाला गया है, कौन कौन सी वीडियो डाली गई है जो आपके लिए बेनिफिशियल है, वो आप वीडियो देख सकते हैं। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, शिक्षण अनुसंधान तथा प्रशिक्षण की राज्य परिषद S C E R T कहां पर स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा सोलन में, डी ऑप्शन में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, पद्मश्री से सम्मानित पहला हिमाचलवासी था, तो ए ऑप्शन में आपके पास दिया गया है कैलाश महाजन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास ट्वेंटी फाइव दिया गया है, काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों टॉपिक, यहाँ पे जनगणना बन जाएगा। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार हिमाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर कितना है? तो डी ऑप्शन में है one twenty three. Question number twenty six, यहां पे दोस्तों ये एचपीजीके के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछे गए थे। तो अब आपके पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, भारत के बैडमिंटन एसोसिएशन के नवनिर्वाचित अध्यक्ष कौन है? तो इसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में हिमंता बिस्वा शर्मा। दोस्तों Current affairs भी काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन आपके पास दिया गया है, किसने इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल दो हज़ार अठारह में भारत का पहला पदक अर्जित किया था? तो इसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में पी गुरु राजा। दोस्तों यहां पे मैं आपको बताना चाहता हूं, जो भी मैं आंसर बता रहा हूं।
ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, अगर कोई आंसर मैं गलत डिस्कस कर देता हूँ तो आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं उसका सही जवाब। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 हमारे पास यहाँ पे दिया गया है, Economics इंटेलिजेंट यूनिट के द्वारा हाल ही में जारी इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2018 में भारत का कौन सा रैंक रहा है? तो सी ऑप्शंस में आपके पास दिया गया है सैंतालीसवां। क्वेश्चन नंबर 29 आपके पास, किस शहर में दूसरे भारत कोरिया व्यापार सम्मेलन 2018 की मेजबानी की थी? तो उसका सही जवाब होगा ए ऑप्शंस में न्यू दिल्ली, नई दिल्ली। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर 30, वर्ष 2018 के लिए जीरो विधवा दिवस अभियान क्या है? तो सी ऑप्शन में दिया गया है क्या यदि। क्वेश्चन नंबर 31, विश्व का सबसे बड़ा सौर पार्क हाल ही में किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो ए ऑप्शन में आपके पास दिया गया है कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास यहां पे दिया गया है, यूके में political and public life awards 2018 में किसने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जीता? तो डी ऑप्शंस में शत्रुघ्न सिन्हा। क्वेश्चन नंबर 33 आपके पास यहां पे दिया गया है, 2018 संस्कृत महोत्सव India by the normal India by the Nile किस देश से संपन्न हुआ? तो इसका सही जवाब होगा सी ऑप्शंस में इजिप्ट। क्वेश्चन नंबर 34 हमारे पास, किस राज्य सरकार ने गरीब कन्याओं के विवाह के लिए रूपश्री योजना चलाई? तो सी ऑप्शंस में पश्चिम बंगाल। क्वेश्चन नंबर 35 आपके पास, महिला फिल्म फेस्टिवल 2018 के नौवें संस्करण की थीम क्या थी? तो यात्री महिला। दोस्तों यहाँ पे किताबें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, किताबों के ऊपर वीडियो बना हुआ है, प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों ये थे हमारे पास Current affairs के क्वेश्चंस। अब हमारे पास क्वेश्चन आएंगे रीजनिंग के, तो आप लोग टॉपिक देख लेना कि कौन सा टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपने किस तरह से इसकी तैयारी करनी है। क्वेश्चन नंबर 36 हमारे पास दिया गया है, जैसे पुष्प का संबंध पंखुड़ी से है वैसे पुस्तक का संबंध किससे है? तो ए ऑप्शन में आपके पास दिया गया है पृष्ठों से, और यहाँ पर जो रिलेटेड वर्ड होंगे उनके ऊपर आपने टॉपिक तैयार करना है। आपके पास क्वेश्चन नंबर 37, निम्न में से कौन सा अन्यों से विभिन्न विभिन्न है, डिफरेंस है? तो वो है 288। क्वेश्चन नंबर आपके पास यहाँ पे दे दिया गया है, अंग्रेजी वर्णमाला से आठवें तथा दाहिने तरफ से सातवें अक्षर के बीच कुल कितने अक्षर हैं? तो डी ऑप्शंस में 11। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे लेटर होंगे और इंग्लिश अल्फाबेट इनके रैंक वगैरह पूछे होंगे। क्वेश्चन नंबर 39 आपके पास यहाँ पे दिया गया है, यदि किसी शब्द डाउनग्रेडेड के तीसरे, पांचवें, सातवें और नौवें अक्षरों से अंग्रेजी के कितने अर्थपूर्ण शब्द बनाए जा सकते हैं, बेशर्त की कोई अक्षर प्रत्येक शब्द में केवल एक ही बार लिया गया है, तो इसका सही जवाब होगा एक। दोस्तों यहाँ पे वर्ड आपको आपके पास दिया गया होगा और उसकी उसको बताना है कि वो कितने टाइप का बन सकता है, तो ये आप लोग टॉपिक तैयार कर सकते हैं रीजनिंग में, और रीजनिंग से रिलेटेड भी किताब सजेस्ट की गई है, आप लोग उसे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 40 आपके पास, यदि वाटर को Y C V G T लिखा जाता है तो एच के टी जी को क्या लिखा जाएगा? तो बी ऑप्शन में आपके पास फायर दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर आपके पास 41, सोहन का कक्षा में स्थान, यहां पर रैंक रैंक से रिलेटेड प्रश्न होंगे। सोहन का कक्षा में स्थान ऊपर से सातवां तथा नीचे से छब्बीसवां है, तो कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हुए? तो बी ऑप्शंस में आपके पास 32।
क्वेश्चन नंबर 42 हमारे पास, एक लड़की की तरफ इशारा करते हुए बीना ने कहा कि वह मेरे दादाजी के इकलौते पुत्र का पुत्र है, वह लड़की बीना से किस तरह से संबंधित है? तो ब्लड रिलेशन से भी रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, तो बी ऑप्शन में आपके पास होगा वाई। और अब आपके पास डायरेक्शन से रिलेटेड प्रश्न है, यदि दक्षिण पश्चिम उत्तर हो जाते हैं तो उत्तर पूर्व क्या होगा? तो सी ऑप्शन में है दक्षिण। और दोस्तों डायरेक्शंस और ब्लड रिलेशन काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सीरीज आपसे सीरीज के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर 44, यदि आज बुधवार है तो चौरासीवें दिन के बाद कौन सा दिन होगा? तो सही जवाब होगा इसका सी ऑप्शन में बुधवार। और दोस्तों कैलेंडर से रिलेटेड भी प्रश्न पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर 45 आपके पास, पिता की आयु पुत्र की आयु से तीन गुनी है, यदि उनकी आयु का योग 48 वर्ष हो तो पिता की आयु क्या है? तो इसका सही जवाब होगा 36 ईयर, सी ऑप्शन में दिया गया है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग एज ए से रिलेटेड प्रश्न पूछे गए हैं, तो ये भी आप लोग तैयार कर सकते हैं। दोस्तों जो लास्ट के क्वेश्चन पेपर होते हैं वहां से आपने टॉपिक ढूंढनी है कि कौन सा टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास अभी जो प्रश्न आएंगे हिस्ट्री से रिलेटेड प्रश्न होंगे, और मैं आपको पहले बता देता हूं कि हिस्ट्री से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो डाल दिए गए हैं, हिस्ट्री का क्रैश कोर्स भी डाला हुआ है, उसे देख लें, लास्ट टाइम आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है वो। चलिए क्वेश्चन नंबर 46, चालकोलिथिक अथवा पाषाण ताम्र काल जारी रहा है, इसका समय बताना आपने, तो उसका सही जवाब होगा 800 बीसी तक। क्वेश्चन नंबर 47 आपके पास, चावल की खेती किस हड़प्पा स्थान से संबंधित रही है? तो उसका सही जवाब होगा लोथल। हड़प्पा से रिलेटेड वीडियो बना हुआ है, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर 48, ऋग्वेद में निहित है, तो ए ऑप्शन में आपके पास ईश्वर के समान ऋचाएं। क्वेश्चन नंबर आपके पास 49 दिया गया यहाँ पे, संगम युग के प्रमुख देव थे, तो उसका सही जवाब होगा मुर्गन, बी ऑप्शन में। क्वेश्चन नंबर 50, ह्वेनसांग ने कंबोज राज्य का वर्णन किया है, तो डी ऑप्शन में आपके पास दिया गया राजपुरा के रूप में। क्वेश्चन नंबर 51 आपके पास, बौद्ध धर्म का त्रिशूल आकार का प्रतीक प्रदर्शित नहीं करता है, तो बी ऑप्शन में आपके पास दिया गया है निर्वाण। बौद्ध धर्म से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं आप वीडियो। क्वेश्चन नंबर 52, दोस्तों कम से कम आप लोग एक बार प्लेलिस्ट चेक कर लेंगे कौन कौन से वीडियो पड़े हुए हैं और कौन से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, उन वीडियो को आप पहले देख लें। क्रैश कोर्स बना हुआ है, उसमें एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग उसे भी देख लें। आपके पास क्वेश्चन नंबर 52, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौर्य काल में समुद्र पतन नहीं था? तो डी ऑप्शन में पैठण। क्वेश्चन नंबर 53 हमारे पास दिया गया है, यवनिका प्रयोग की शुरुआत द्वारा भारत रंगमंच थिएटर के विकास के लिए कौन जिम्मेदार है? तो इसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन में ग्रीक। क्वेश्चन नंबर 54, सांख्य दर्शक को प्रस्तुत किया गया था, तो बी ऑप्शन में आपके पास दिया गया है कपिल के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 55 हमारे पास दिया गया है, हरिशेन लेखक है, तो इसका सही जवाब होगा इलाहाबाद प्रशस्ति के। दोस्तों ये वाले प्रश्न जो है वो मैंने लूसेंट की बुक में कवर किए हुए हैं, जिसमें कि 1000 क्वेश्चन की सीरीज चली हुई थी, उसे आप जरूर देखे जाएं। लास्ट टाइम में काफी इंपॉर्टेंट हो सकती है आपके लिए, फास्ट ट्रैक रिवीजन आप लोग कर सकते हैं उसमें। आपके पास क्वेश्चन नंबर 56, राष्ट्रकूट साम्राज्य के संस्थापक थे, तो उसका डी ऑप्शंस में दंती दुर्ग। क्वेश्चन नंबर 57, सुहरावर्दी संघ मुख्यतः स्थापित किया गया था, तो डी ऑप्शन में उत्तर पश्चिम भारत में। मेडिवल हिस्ट्री से भी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इस चीज को आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 58, जागीर व्यवस्था को पुनः किसने लागू किया था? तो यहां पे आपके पास ऑप्शन दिया गया बी फिरोज शाह तुगलक ने। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फिफ्टी नाइन हमारे पास दिया गया है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा की लड़ाई किसने हुमायूं को पराजित किया था? जो चौसा की लड़ाई हुई थी किसने हुमायूं को उसमें पराजित किया था? और ये किया था शेरशाह ने। और कब हुई थी ये? पंद्रह सौ उनतालीस को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी हमारे पास यहाँ पे दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी जो हमारे पास यहाँ पे दिया गया है, किस वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल में एक फैक्ट्री स्थापित की थी? तो इसका सही जवाब होगा सोलह सौ इक्यावन में, सिक्सटीन फिफ्टी वन में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, कुका आंदोलन का संस्थापक कौन था? तो उसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन में भगत जवाहरमल। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास यहाँ पे दिया गया है, उन्नीस सौ आठ में बाल गंगाधर तिलक को छह वर्ष का कारावास हुआ था और उन्हें भेज दिया गया था, तो सी ऑप्शन में आपके पास है मांडले में। क्वेश्चन नंबर 63, भारत के उत्तरतम भाग में जो नॉर्थ पार्ट है सूर्य की किरणें हमेशा पड़ती हैं, तो किस तरह से वो सूर्य की किरणें पड़ती हैं नॉर्थ भाग में? तो वो पड़ती हैं तिरछी। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर 64 होगा। क्वेश्चन नंबर 64 हमारे पास दिया गया है। दोस्तों अभी जो प्रश्न आ रहे हैं ये ज्योग्राफी से रिलेटेड प्रश्न है। पटकई भूम तथा दमा भूम दफा भूम महत्वपूर्ण श्रेणियां हैं, तो उसका सही जवाब होगा पूर्वांचल की। और दोस्तों ये वाले जो प्रश्न है ये बेसिक से रिलेटेड प्रश्न है, तो इसलिए एनसीईआरटी की किताबें पढ़ना जरूरी है। तो एनसीईआरटी की किताबें आप लोग पढ़ लें अगर आप लोग नहीं पढ़ पा रहे हैं। और दोस्तों अगर आप लोगों को लगता है कि सिक्स क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक जो ज्योग्राफी की जो किताबें हैं उनकी आप समरी बना के वीडियो डाल दें, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं यस जी लिखें और उसके बाद आप लोग यस टाइप करें। फिर इसके बाद मैं समरी टाइप करूंगा, समरी पे वीडियो बनाऊंगा और जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव हमारे, हमारे पास, भारतीय उपमहाद्वीप के सिंधु गंगा के मैदान उदाहरण है, तो ए ऑप्शन में निक्षेपित मैदान के। क्वेश्चन नंबर 66 हमारे पास, निम्न कौन सी नदी एक मुहाना बनाती है? तो डी ऑप्शन में आपके पास यहाँ पे दिया गया है भागीरथी और हुगली। क्वेश्चन नंबर 67 हमारे पास यहाँ पे है, तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का कारण क्या है? तो उसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में निर्वर्तनी मानसून। क्वेश्चन नंबर 68, निम्न में से कौन सा भारत का सबसे महत्वपूर्ण तेल धारक राज्य है? जो तेल आ, तेल को जो धारण करता है, तेल को जो निकालता है वो कौन सा है? तो वो है बी ऑप्शन में असम। क्वेश्चन नंबर 69 हमारे पास, झारखंड में कोडरमा प्रसिद्ध है, किसके लिए प्रसिद्ध है? तो अबरक खनन के लिए, बी ऑप्शन दिए गया है। क्वेश्चन नंबर 70 हमारे पास, भारत की अधिकांश कृषि भूमि है, तो बी ऑप्शन में स्थान वृद्ध कृषि के अधीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास 71, निम्न में से कौन सा बंदरगाह पश्चिमी तट पर अवस्थित नहीं है? तो ए ऑप्शन में तूतीकोरिन। क्वेश्चन नंबर 72, समुद्री शैवाल महत्वपूर्ण स्रोत है, किसका स्रोत स्रोत है ये? यहां पे आपके पास ऑप्शन दिया गया है आयोडीन। क्वेश्चन नंबर हमारे पास 73, यारावास आदिवासी है जो एक निवास करते हैं, तो डी ऑप्शन में लिट, लिटिल अंडमान में। क्वेश्चन नंबर 74 हमारे पास जो दोस्तों प्राइम मेरिडियन है, मुख्य याम्योत्तर है, वो कौन सी है? तो बी ऑप्शन में है ग्रीनविच से। तो पास करती है वो कहां से पास करती है? ग्रीनविच से। क्वेश्चन नंबर 75, कौन सा जल संयोजी लाल सागर और हिंद महासागर को जोड़ता है? दोस्तों कौन सा संयोजी है जो कि हिंद महासागर और लाल सागर को जोड़ता है? तो ए ऑप्शन में आपके पास है बाब अल मंदेब। क्वेश्चन नंबर 76 हमारे पास शुष्क हवा सांता आना बहती है, तो यहां पे आपके पास ऑप्शन होगा डी में कैलिफोर्निया में। दोस्तों ये थे हमारे पास ज्योग्राफी के प्रश्न। अब हमारे पास Polity के प्रश्न आएंगे और Polity से रिलेटेड भी वीडियो बने हुए हैं। 15 वर्ष के जो लास्ट के जो पेपर हुए हैं उन पे वीडियो बने हुए हैं, प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आपके पास क्वेश्चन नंबर 77, सशक्त केंद्र के साथ संघीय प्रणाली को भारत के संविधान में अंगीकार किया गया, तो बी ऑप्शन में आपके पास यहां पे दिया गया है कनाडा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास 78, राज्य में विधान परिषद के गठन की प्रक्रिया भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में व्याख्यात है? तो यहां पे आपके पास ऑप्शन दिया गया है 169। क्वेश्चन नंबर 79, मंत्रिपरिषद किसके प्रति जवाबदेही है? तो बी ऑप्शन में भारत के राष्ट्रपति। और दोस्तों यहां पे आपके पास प्रश्न है 80, कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं है, ये कौन डिसाइड करता है? तो ए ऑप्शन में आपके पास लोकसभा के अध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर 81, निम्न में क्या किसी राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्र अधिकार नहीं है? तो ए ऑप्शन में परामर्शदात्री क्षेत्र अधिकार। क्वेश्चन नंबर 82 हमारे पास भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो इसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन में 243। क्वेश्चन नंबर 83, राजकोषीय उत्तरदायित्व तथा बजट प्रबंधन अधिनियम भारत में पारित किया गया था, तो डी ऑप्शन में 2003 में। क्वेश्चन नंबर हमारे पास 84, निम्न कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम एक मिनी संविधान कहा जाता है? तो उसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में बयालीसवां, 42। क्वेश्चन नंबर हमारे पास 85, निम्न किस भारतीय राज्य की राजकीय भाषा जो है वो अंग्रेजी है? तो उसका सही जवाब होगा नागालैंड। दोस्तों अभी आपके पास Science के प्रश्न आएंगे, तो Science के प्रश्न में आपके पास 86, किसी वस्तु का भार कम से कम हो जाएगा जब उसे रखा जाएगा पृथ्वी के केंद्र में। दोस्तों जब वस्तु का भार कब कम होगा? जब उसे पृथ्वी के सेंटर में रखा जाएगा। क्वेश्चन नंबर 87, स्प्रिंग के निर्माण के लिए निम्न में से किसकी किसको प्राथमिकता दी जाती है? तो उसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन में स्टील को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास 88, एक अवतल लेंस को निम्न नाम से भी जाना जाता है। जो अवतल लेंस है उसे दूस, उसका दूसरा नाम क्या है? तो इसका सही जवाब होगा अपसारी लेंस। क्वेश्चन नंबर 89 हमारे पास निम्न में से किसे बोर का तारा कहा जाता है? तो सी ऑप्शन में है शुक्र।
क्वेश्चन नंबर 90 हमारे पास भूपर पट्टी पर सर्वाधिक बहुलता से पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो उसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन में एल्यूमिनियम। क्वेश्चन नंबर 91, ग्लास को निमन के रूप में उत्तम व्याख्यात किया जाता है, तो सी ऑप्शन में अति शीतित द्रव्य। क्वेश्चन नंबर 92 हमारे पास सेल्यूलोज है एक, तो इसमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन में दिया गया है। 93 आपके पास काला आजार बीमारी का वाहक क्या है? तो सी ऑप्शन में आपके पास है सैंड फ्लाई। 94 यहां पे हमारे पास क्वेश्चन दिया गया है 94 एपीकल्चर का संबंध किससे है? तो इसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में मधुमक्खी। क्वेश्चन नंबर 95 डिप्थीरिया से प्रभावित अंग क्या है? तो इसका सही जवाब होगा थ्रोट, डी ऑप्शन में ग्रीवा। अब हमारे पास हिंदी से रिलेटेड प्रश्न होंगे, इनको देख लेते हैं। आठ आठ आंसू रोना मुहावरे का क्या अर्थ है? तो इसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन में फूट फूट कर रोना। क्वेश्चन नंबर 97 हमारे पास यहाँ पे दिया गया है नीडर में समास है, तो उसका सही जवाब होगा बी ऑप्शन में अव्ययीभाव समास। क्वेश्चन नंबर 98 हमारे पास अधित्यक्या का विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो उसका सही जवाब होगा बी ऑप्शन में उपत्यक्ता। क्वेश्चन नंबर 99 जो प्रतिज्ञा व्यय को दूर करती है उसके लिए एक शब्द लिखना है आपने, तो उसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन में आवेदन। क्वेश्चन नंबर 100 हमारे पास तत्सम शब्द क्या है? तो उसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में दंत। क्वेश्चन नंबर 101 हमारे पास शुद्ध शब्द आपने निकालना है, तो इसका सही जवाब होगा इकतारा। क्वेश्चन नंबर 102 खट्टा का भाववाचक आपने निकालना है, तो सी ऑप्शन में आपके पास है खट्टापन। दोस्तों यहाँ पे टॉपिक ध्यान देख लीजिएगा, यहाँ पे कौन कौन से टॉपिक है। मुहावरे पूछे जाते हैं, समास पूछे जाते हैं, विपरीतार्थक शब्द पूछे जाते हैं, एक शब्द पूछा जाता है, और तत्सम शब्द, शुद्ध शब्द यहाँ पे पूछे जाते हैं, संज्ञाएं पूछी जाती हैं। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर 103 यौगिक शब्द है, तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन में दिया गया है सी शिवालय। क्वेश्चन नंबर 104 फ वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? उच्चारण से रिलेटेड प्रश्न भी पूछे जाते हैं, तो ए ऑप्शन में आपके पास यहाँ पे दिया गया है ओष्ठ। क्वेश्चन नंबर 105 हमारे पास दास का पर्यायवाची है, तो बी ऑप्शन में आपके पास यहाँ पे दिया गया है वक्त, सॉरी ए ऑप्शन में दिया गया है वक्त। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर 106, दोस्तों यहाँ पे मिक्सिंग कर देते हैं प्रश्नों को ये। अब फिर से हमारे पास यहाँ पे जो प्रश्न आ रहे हैं इनको आप लोग देख सकते हैं। तो आपके पास यहाँ पे प्रश्न आ रहा है 106, नीति आयोग एक है, तो उसका सी ऑप्शन में दिया गया है परामर्शदात्री निकाय, एडवाइजरी बॉडी। क्वेश्चन नंबर 107 हमारे पास यहाँ पे दिया गया है कब संविदा का अनुमोचन कानून के परिचालन से किया जा सकता है, तो सी ऑप्शन में निष्पादन में कठिनाई होने पर। क्वेश्चन नंबर 108 क्वांटम मेरिटियम से क्या समझते हैं, तो सी बी ऑप्शन में आपके पास यहां पे दिया गया है उतना ही जितना कमाया। क्वेश्चन नंबर 109 हमारे पास यहां पे दिया गया है भारत में बीमा क्षेत्र का नियमन किया जाता है, तो डी ऑप्शन में आईआरडीए। 110 हमारे पास वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में हुआ है, तो बी ऑप्शन में आपके पास 280। फाइनेंस कमीशन जो है वो किस आर्टिकल में आता है, तो वो आता है आपके पास 280। क्वेश्चन नंबर हमारे पास 111 वाणिज्यीकरण की प्रक्रिया में निहित है, तो ये सभी ए ऑप्शन में भी, बी ऑप्शन में भी, सी ऑप्शन में भी। पैकेज तथा उत्पादन की विशेषता का सुनिश्चित होना, उपयुक्त मार्केट मिक्स का निर्माण करना, बाजार में उत्पाद का प्रवेश करना।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 112 अवमूल्यन सार्थक करता है, तो डी ऑप्शन में डॉलर का मूल्य घटाना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे पास यहाँ पे दिया गया है वन थर्टीन हमारे पास यहाँ पे जो प्रश्न है, घाटे का वित्तीयन, तो इसका सही जवाब होगा स्फीति की प्रवृत्तियों को प्रोत्साहित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, निम्न में से क्या एक शुल्क आधारित सेवा है, तो यहां पे आपके पास डी ऑप्शन में दिया गया है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, भारत में मर्चेंट बैंकिंग सेवा आरंभ की गई थी, तो ए ऑप्शन में 1967 में। 116 निम्न में से कौन सी एक गैर बैंकिंग वित्तीय संस्था है, तो यहां पे आपके पास सी ऑप्शन दिया गया है पीएनबी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 117 भारत में म्यूचुअल फंड की अवधारणा का अवधारणा किस वर्ष आरंभ हुई थी, तो उसका सही जवाब होगा यहां पे डी ऑप्शन में इसमें से कोई नहीं। लीवरेज फंड का प्राथमिक लक्ष्य पूंजी मूल्य वर्धन है, तो सी ऑप्शन में आपके पास यहां पे दिया गया है, जिसका सही जवाब होगा अधिकतम करना। क्वेश्चन नंबर 119 हमारे पास यहां पे है, इकरा आईसीआरए स्थापित किया गया था, तो सी ऑप्शन में 1991 में। 120 क्रिसिल CRISIL स्थापित किया गया था, तो उसका सही जवाब होगा 1987 में। क्वेश्चन नंबर 121 हमारे पास, निम्न में से किसमें किसी ब्याज का भुगतान सन्निहित नहीं है, तो डेबिट कार्ड में ऑप्शन बी है। 122 हमारे पास, यदि 20 प्रक्षेपणों के लिए दिए गए किसी डेटा समुच्चय का चतुर्थक विचलन 12 है, तो मानक विचलन का मान ज्ञात करें, तो उसका बी ऑप्शन में 18 दिया गया है। दोस्तों यहाँ पे कॉमर्स और Economics के प्रश्न जो है वो मिक्सिंग कर देते हैं, तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर 123 यहाँ पे आपके पास दिया गया है mu plus minus three S सीमा के अंतर्गत सामान्य वितरण के अधीन अपतरित क्षेत्रफल है, तो सी ऑप्शन में 0.9973। क्वेश्चन नंबर 124 बीटा इक्विटी धनात्मक रूप से सहसंबंधित है, तो सी ऑप्शन में आपके पास वित्तीय लीवरेज से। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाते हैं दोस्तों, अगर आप लोगों ने इनको ध्यान से देख लिया, टॉपिक समझ में आ गया तो आपके लिए ये आसान हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 125 मूल्यह्रास एक डैश खर्च है, तो बी ऑप्शन में अर्ध परिवर्तनीय। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास 126 दोस्तों यहाँ पे कॉमर्स के जो बैकग्राउंड के बच्चे हैं उनके लिए भी प्रश्न जोड़े जाते हैं यहाँ पे, तो इसलिए आप लोग इन प्रश्नों को अच्छे तरीके से तैयार कर लें। निम्नलिखित से पूर्ण ऑर्डर स्तर की गणना कीजिए। सुरक्षित स्टॉक हमारे पास 1000 इकाइयां प्रति सप्ताह, खपत 500 इकाइयां, आदेशित होने की तिथि से सामग्री पहुंचने में 12 सप्ताह लगते हैं, तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन डी सही आंसर होगा 7000 इकाइयां। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर 127, फर्म की कुल परिसंपत्ति टर्नओवर निकाली यदि किसी कुल जैसे कुल लाभ सीमा पाँच प्रतिशत कुल परिसंपत्तियां आठ करोड़ तथा ब्याज दर आठ प्रतिशत है, तो ए ऑप्शन में वन पॉइंट सिक्स जीरो। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी एट, सम विच्छेद बिंदु ज्ञात कीजिए यदि बिक्री आपके पास यहाँ पे दी गई है, परिवर्तन लागत आपके पास यहाँ पे दी गई है तथा लाभ हमारे पास यहाँ पे दिया गया है, तो उसका सही जवाब होगा ए ऑप्शन में साठ हजार। क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी नाइन हमारे पास कैश बुक की कौन सी कॉलम कभी संतुलित नहीं की जा सकती है, तो उसका ए ऑप्शन में दिया गया है बट्टा कॉलम में। वन थर्टी हमारे पास यहाँ पे प्रश्न दिया गया है, ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण दीजिए, तो ए ऑप्शन में आपके पास दिया गया है प्रोटोन। दोस्तों ये हमारे पास Economics और कॉमर्स से रिलेटेड प्रश्न थे। अभी हम देखेंगे Psychology से रिलेटेड प्रश्न, और दोस्तों Psychology से रिलेटेड वीडियो डाल दी गई है, अगर आप लोगों ने वो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाके देख लें। आपके पास क्वेश्चन नंबर यहाँ पे दिया गया वन थर्टी वन, शैक्षणिक दर्शन शास्त्र का कार्यफलन है, तो ये सभी डी ऑप्शन में। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी टू, शिक्षण का व्यक्तिगत लक्ष्य बालक को डैश बनाने में केंद्रित है, तो ए ऑप्शन में आपके पास सहयोगी व्यक्ति। अब आपके पास यहां पे क्वेश्चन नंबर दिया गया वन थर्टी थ्री, ज्ञान की बुद्धिमत्ता की ओर उठाना वास्तविक शिक्षण है, ये किसने कहा था, तो डी ऑप्शन में छंदोग्य उपनिषद में। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी फोर, द्वैत द्वैताद्वैत में परंपरागत कौन है, तो बी ऑप्शन में निम्बार्क। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी फाइव हमारे पास वर्धा योजना को निम्नलिखित में से किस योजना से भी जाना जाता है, तो आधार शिक्षा बेसिक एजुकेशन के अकॉर्डिंग। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी सिक्स हमारे पास किसने यह कहा था कि शिक्षक कोई एक निर्देशकर्ता अथवा कठोर अधिकारी नहीं है, वह एक सहायक तथा गाइड है, तो ए ऑप्शन में आपके पास दिया गया है अरविंदो घोष। क्वेश्चन नंबर हमारे पास वन थर्टी सेवन, आधुनिक दर्शन शास्त्र संश्लेषण करता है, तो सी ऑप्शन विज्ञान। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी एट हमारे पास एक बालिका अपनी परीक्षा परीक्षा के लिए बहुत कठिन परिश्रम करती है और उसका व्यवहार सूचक है कि उसके, यहां पे आपके पास सही जवाब होगा ए ऑप्शंस में तीक्ष्ण संज्ञानी योग्यता का। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा मैंने गलती कर दी है, तो इसलिए मैं आपसे माफी चाहता हूँ इस चीज़ के लिए, तो इसका ए ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी नाइन हमारे पास समाजीकरण में आवश्यकता पड़ती है, तो उसका सही जवाब होगा इन सभी की, टीचर की भी पड़ती है, रिवॉर्ड्स की भी पड़ती है, रिइंफोर्समेंट की भी पड़ती है। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी, निरक्षरता को दूर करने में सहभागिता है एक सामाजिक बदलाव। One forty one, national policy of education जो है वो कब स्टार्ट की गई थी, तो उसका सही जवाब होगा नाइनटीन एटी सिक्स में। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी टू हमारे पास शिक्षा का अधिकार अधिनियम पारित किया गया तो दो हज़ार नौ में। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी थ्री, एक बालक जन्म लेता है कुछ डैश के साथ, यहाँ पे होगा इन सभी के साथ, गुणों के साथ भी होगा, क्वालिटी के साथ भी होगा, ईगो के साथ भी होगा, इननेट ड्राइव्स के साथ होगा, सहजात वृत्ति के साथ भी होगा। अब आपके पास क्वेश्चन जो आता है यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है, टेट के पेपर में भी ये पूछा जाता है, तो उसका फॉर्मूला भी आप लोग याद रख सकते हैं। उस बारह वर्षीय बालक का आईक्यू क्या क्या होगा यदि उसकी मानसिक उम्र नौ वर्ष है, तो यहाँ पे मैंने फॉर्मूला लिखा हुआ है और ये किसने दिया था ये भी मैंने लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर हमारे पास वन फोर्टी फाइव, सभी सीखने में एक अनिवार्य पहलू है, तो उसका सही जवाब होगा अभिप्रेरणा। क्वेश्चन नंबर वन फोर्टी सिक्स हमारे पास बच्चे विशिष्ट विषय के लिए नए शब्दों को सीखते हैं, तो उसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन में अनुकूलन प्रक्रिया द्वारा।
क्वेश्चन नंबर 147, सीखने में अक्षम अक्षम बच्चे होते हैं, तो इसका सही जवाब होगा डी ऑप्शंस में इनमें से कोई नहीं। दोस्तों Psychology के यहाँ पे 25 क्वेश्चंस थे। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर 148, व्यक्तित्व के विकास में मुख्य भूमिका निभाने वाली ग्रंथि कौन सी है? तो ए ऑप्शन में पिट्यूटरी ग्रंथि। क्वेश्चन नंबर 149, बालक का रवैया मैं परवाह नहीं करता एक उस प्रकार का व्यवहार है जो कहा जाता है, तो यहां पे आपके पास सही जवाब होगा डी डी ऑप्शंस में पश्चिम गमन, सॉरी। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 150 की तरफ। आत्मनिरीक्षण पद्धति में खामी है, तो उसका सही जवाब होगा इन सभी में। दोस्तों आत्मनिरीक्षण जो आपके पास इंट्रोस्पेक्शन मेथड है, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दिया है। तो ए ऑप्शन में आपके पास यहाँ पे दिया गया है विश्वसनीयता, वैधता, वस्तुपरकता, इन सभी में डी ऑप्शन आपके पास सही होगा। क्वेश्चन नंबर 151, एक शिक्षक को भूमिका निभानी चाहिए, तो इसका सही जवाब होगा फैसिलिटेटर की। क्वेश्चन नंबर 152, वुड का डिस्पैच एक महत्वपूर्ण दस्तावेज जारी किया गया, तो उसका सही जवाब होगा 1854। क्वेश्चन नंबर हमारे पास यहाँ पे दिया गया है। और दोस्तों जो वुड वुड डिस्पैच था इसको क्या कहा जाता है, इसके बारे में यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। इस इस टॉपिक को तो आप अच्छे से तैयार कर लें। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर यहाँ पे दिया गया 153, शिक्षण भारत के संविधान की किस सूची के अंतर्गत आता है? तो उसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन में कंक्रीट लिस्ट में, समवर्ती सूची में। क्वेश्चन नंबर 154, यदि एक शिक्षक होते तो अपने विद्यार्थियों के साथ किस प्रकार का आचरण करते? तो उसका सही जवाब होगा डेमोक्रेटिक, जनतांत्रिक, सभी को मौका देते। क्वेश्चन नंबर 155 हमारे पास शिक्षक कार्य के व्यावसायिक मानकों को विकसित किया गया है, तो उसका सही जवाब होगा एनसीटीई। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एनसीईआरटी की स्थापना जो हुई थी वो कब हुई थी, तो इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर यहाँ पे जो आएंगे वो English के होंगे। दोस्तों अपोजिट यहाँ पे पूछा गया है, डिलटेरेशियस यहाँ पे आपके पास है, इसका मतलब होता है हानि, और बी का मतलब होता है ऑप्शंस में यहाँ पे बेनिफिशियल। कॉन्फिडेंस आपके पास यहाँ पे दिया गया है, तो उसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन में कंसील। 158 रोबस्ट यहाँ पे इसका मतलब होगा फीबल। 159 यहाँ पे स्पेसिफिक दिया गया है, और वेग आपके पास, वेग का मतलब होता है अस्पष्ट। 160 हमारे पास एजिटेट यहाँ पे दिया गया है काम। अब आपके पास स्पेलिंग को ठीक करना है, तो स्पेलिंग ठीक करने के लिए यहाँ पे आपके पास यहाँ पे दिया गया है, तो वेट की स्पेलिंग दी गई है, डेप्रिशिएट की स्पेलिंग यहाँ पे ठीक होगी, प्रीजरी की स्पेलिंग ठीक होगी, कमेटी की स्पेलिंग ठीक होगी, रिकमेंडेड की स्पेलिंग ठीक होगी, तो आप ऑप्शंस में देख सकते हैं। अब आपके पास क्वेश्चन नंबर 166, सक्सेस इज द, यहाँ पे आपने अप्रोप्रिएट वर्ड लिखना है, success is the dependent on the hard work, B option आपके पास ठीक होगा। 167 Ram dash going to the post office with the Shyam, तो इज होगा। 168 I was delighted dash your success, तो इसका सही जवाब होगा एट। 169।
I dash studying since morning, तो उसका सही जवाब होगा डी ऑप्शन में I have been studying since morning. 170 they do, यहां पे डी डैश लिखा हुआ है not know मी, तो उसका सही जवाब होगा दे, बी ऑप्शन में do, they do not know me. दोस्तों यहाँ पे एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एसएससी जो है वो अपने प्रश्नों को कभी बढ़ा देती है कभी कम कर देती है, तो वो उसी एग्जाम में पता चलता है। तो आप लोग हर एक जो भी आपके सब्जेक्ट हैं उनको आप अच्छे से ध्यान से कवर करें। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा है आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दिल से।